ईरान की इस महिला की वीडियो और तस्वीरें पूरी दुनिया में वायरल हैं। बताया जा रहा है कि इस्लामिक आज़ाद यूनिवर्सिटी की इस छात्रा ने ईरान के सख्त इस्लामिक ड्रेस कोड के विरोध में अपने इनर वियर्स को छोड़कर बाकी सभी कपड़े उतार दिए और सड़क पर चलने लगी, जिसके बाद छात्रा को हिरासत में लिया गया। 2022 में हिजाब के खिलाफ ईरान की महिलाओं ने देशव्यापी बड़ा प्रदर्शन किया था, जिसे फौज की ताकत से दबा दिया गया था। ईरानी लड़की की गिरफ्तारी के बाद सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे वीडियो ने देश में हिजाब के खिलाफ चल रहे विरोध को नया आदान दिया है। यह घटना ईरान की महिलाओं की आज़ादी के संघर्ष का प्रतीक बन गई है। वहीं भारतीय इतिहास में जेपी आंदोलन और चीन में थियानमेन स्क्वायर पर विरोध पुरानी अहम घटनाएँ हैं। एक ईरानी लड़की देश दुनिया में चर्चा का केंद्र बन गई है। इस लड़की की तस्वीर और वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है। कई लोग इसे ईरान में क्रांति का बिगुल बता रहे हैं। हालाँकि, यह पहली बार नहीं है कि जब ईरान में इस तरह का विरोध हुआ हो। सितंबर 2022 में मोरालिटी पुलिस की हिरासत में एक युवा ईरानी महिला महसा अमीनी की मौत के बाद देश भर में बड़े पैमाने पर हिजाब प्रतिबंधों के खिलाफ प्रोटेस्ट शुरू हो गए, जिन्हें सरकार ने शक्ति से दबा दिया था। पिछले कुछ सालों में ईरान में महिलाओं द्वारा ड्रेस कोड का विरोध बढ़ा है। उन्नीस सौ उनासी की क्रांति के बाद ईरान में महिलाओं के लिए हिजाब पहनना अनिवार्य कर दिया गया। इन प्रतिबंधों ने कार्यकर्ताओं और आम नागरिकों द्वारा कई आंदोलनों को जन्म दिया जो अनिवार्य हिजाब को चुनौती देते हैं। दरअसल, दुनिया में इस तरह के कई ऐतिहासिक विरोध प्रदर्शन रहे हैं, जिन्होंने देश दुनिया की दिशा बदलने में अहम भूमिका अदा की है। जानते हैं ऐसी तीन महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में। एक ऐसी व्यवस्था को चुनौती दी जो लगातार महिलाओं के शरीर को नियंत्रित करती है। उसका यह कृत्य ईरानी महिलाओं की आज़ादी की लड़ाई की एक शक्तिशाली याद होगी। हाँ, हम अपने शरीर का इस्तेमाल हथियार की तरह करते हैं, ताकि एक ऐसी व्यवस्था से लड़ सके जो महिलाओं को उनके बाल दिखाने के लिए मार देती है। शरीर को विरोध में बदल दिया। ईरान में एक लड़की को यूनिवर्सिटी कैंपस में अपने कपड़े उतारने के बाद गिरफ्तार कर लिया गया। सोशल मीडिया पर इस घटना का वीडियो वायरल हो रहा है। मीडिया रिपोर्टों के अनुसार यह घटना शनिवार की है। लड़की ने देश के सख्त इस्लामी ड्रेस कोड के खिलाफ विरोध में अपने कपड़े उतारे थे।
ईरानी पत्रकार मसीह अलीनेजाद ने ट्विटर इस घटना के संबंध में लिखा कि ईरान में यूनिवर्सिटी मोरालिटी पुलिस ने अनुचित हिजाब के कारण एक छात्रा को परेशान किया, लेकिन उसने पीछे हटने से इनकार कर दिया। उसने अपने शरीर को विरोध में बदल दिया।